मुझे इन ढोंगी हिंदुओं से, और मैं इनको ढोंगी और पाखंडी हिंदू कहती हूं, इनसे ना मुझे राष्ट्रवाद पर सर्टिफिकेट चाहिए ना धर्म पर चाहिए। आपके, आपको कोई फ्रेंचाइज थोड़ी मिल गई है भगवान राम की। आपका आइडिया रहा होगा, बनाया हमने तो हम बात करेंगे। आपका धर्म तो ये है कि आपके लोग पकड़े जाते हैं नवरात्र के पहले अयोध्या में मांस फेंकते हुए, आपके लोग पकड़े जाते हैं मध्य प्रदेश में गणेश जी की मूर्ति खंडित करते हुए, आपके लोग पकड़े जाते हैं भीड़ में घुसकर वेश बदलकर बात करते हुए। क्या भाजपा की बपौती है भगवान राम का नाम लेना? इसका कोई जवाब दे पाएगा मुझे? हम राजनीति, अगर हम राम का नाम लेते हैं तो हम राजनीति कर रहे हैं, आप लेते हैं तो आप अकाट्य हिंदू हैं। मुझे इन ढोंगी हिंदुओं से, और मैं इनको ढोंगी और पाखंडी हिंदू कहती हूं, इनसे ना मुझे राष्ट्रवाद पर सर्टिफिकेट चाहिए ना धर्म पर चाहिए। अगर भगवान राम का नाम आप ले सक, अब आप जवाब सुनिए, आप इधर उधर बात मत करिए। अगर आप भगवान राम का नाम ले सकते हैं तो आपसे ज्यादा हम ले सकते हैं। असलियत यह है। आपके, आपको कोई फ्रेंचाइज थोड़ी मिल गई है भगवान राम की। आपका आइडिया रहा होगा, बनाया हमने तो हम बात करेंगे। आपका धर्म तो यह है कि आपके लोग पकड़े जाते हैं नवरात्र के पहले अयोध्या में मांस फेंकते हुए, आपके लोग पकड़े जाते हैं मध्य प्रदेश में गणेश जी की मूर्ति खंडित करते हुए, आपके लोग पकड़े जाते हैं भीड़ में घुसकर वेश बदलकर बात करते हुए। उसके बारे में आप चर्चा कब कीजिएगा? आप चर्चा कब कीजिएगा कि आपके लोग माहौल को विषाक्त करने का काम क्यों करते हैं? और क्योंकि धर्म की एक बात हो रही है, आप में से कुछ लोग बहुत यंग हैं, अ, मुझे मेरा भी आ, इस चीज से वाकया पढ़ाई लिखाई से रहा, लेकिन मेरे घर वाले बताते थे हम सब भगवान की पूजा करते हैं घर में, हमें सारे कर्मकांड पता है, हम हर तरह की पूजा करते हैं, लेकिन हर धर्म में कुछ आइडियल्स होते हैं, कुछ रिफॉर्मर्स होते हैं। जब हम लोग बड़े हो रहे थे तो हमने पढ़ा था कि रिफॉर्मर्स राजा रोहम, राजा राममोहन रॉय थे जिन्होंने सती के खिलाफ बोला, या दयानंद सरस्वती जी थे। आज कौन है? आज धर्म के आ, संस्थापक कौन बन गए? यति नरसिंहानंद, कालीचरण, या मोनू मानेसर, या वो कोई एक और लड़का घूमता है बबलू बजरंगी। ये धर्म के आराध्य हैं, ये हमारे धर्म, धर्म की रक्षा करेंगे। आज धर्म की रक्षा वो लोग करेंगे जो राम को सबसे ज्यादा आत्मसात करने वाले बापू की हत्या कर देते हैं। आप महात्मा गांधी को गाली देंगे, महात्मा गांधी को मां बहन की गालियां इस देश में दी जाएंगी और उत्तराखंड और केंद्र की सरकार हाथ पे हाथ धरे बैठी रहेगी, उस व्यक्ति की गिरफ्तारी नहीं होगी। क्योंकि आपने छत्तीसगढ़ का नाम लिया, साधुवाद है मुझे भूपेश बघेल सरकार का जिसने कालीचरण को जेल में डाला, और ऐसे लोगों की जगह जेल में है, ये असलियत है। तो पहली बात मैंने आई होप आपके धर्म का इन, इनसे तो सवाल पूछना चाहिए। 900 करोड़ पर आपने महाकाल का कॉरिडोर बनाया था, एक आंधी आई और पूरा कॉरिडोर की नवे सोलह मूर्तियां ध्वस्त हो गई। यह आपकी धर्म के प्रति आस्था है, इसमें भी आपने बेईमानी करी। और एक चीज जो आप लोग कहते हैं घोटाला, 9 साल से सत्ता में है ना मोदी जी, डबल इंजन की सरकार हर जगह चलाते हैं, 9 साल से सत्ता में है, अब तो साढ़े नौ साल हो जाएंगे।
अगर कहीं पर घोटाला वाकई में हुआ होता, अगर कहीं पर वाकई में कोई केस हुआ होता और वो राजनीति से प्रेरित और प्रतिशोध की राजनीति का नतीजा ना होता तो लोग जेल चले जाते। कन्विक्ट कर दीजिए लोगों को। आपके हाथ में आप आज मंत्री खड़े होकर कहती है चुपचाप बैठ जाओ नहीं तो ईडी तुम्हारे घर आ जाएगी। ईडी को तो आप ऐसे जैसा चपरासी जैसा ट्रीट करते हैं, तो ईडी आपकी, सीबीआई आपकी, इनकम टैक्स आपका, भेजिए लोगों को जेल। आप नहीं भेज सकते हैं क्योंकि ये जो घोटाले तथाकथित हैं ये राजनीति से प्रेरित हैं, ये डराने और धमकाने के लिए घोटाले बोले जाते हैं। नौ साल से कोई कन्विक्ट हुआ है इस देश में? इस बात का जवाब दे दीजिए, आपके सारे सवालों का जवाब इसमें है। अब इसमें मैं अगर आपको नाराज दिखूं तो मैं नाराज नहीं थी, मैं थोड़ा उत्तेजित होकर जरूर बोलती हूँ।